Good day to all of you. क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आप सभी को राइटर की पहली कक्षा कैसी लगी? हमने राइटर को चार भागों में बांटा है, writer one, writer two, writer three और राइटर फोर। अगर आप यह सभी भाग सीख जाएंगे तो आप सभी को इसका उपयोग जॉब के समय में भी कर सकते हैं, क्योंकि राइटर से आप डॉक्यूमेंटेशन मतलब अलग-अलग प्रकार के डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। आज की कक्षा शुरू करने से पहले हम कल की कक्षा का रिवीजन कर लेते हैं। जैसे कि आप सबने पिछली कक्षा में राइटर के बारे में सीखा था। क्या आप सभी मुझे बता सकते हैं कि पिछली कक्षा में आपने क्या सीखा था? आप सभी ने पिछली कक्षा में सॉफ्टवेयर क्या होता है, ओपन ऑफ़िस और एमएस ऑफ़िस में अंतर क्या होता है, राइटर क्या होता है, title bar, menu bar, formatting bar और स्टैंडर्ड टूल बार क्या होता है, कीबोर्ड क्या होता है, इसका उपयोग कैसे करते हैं, राइटर के पेज पर टाइपिंग कैसे करते हैं इत्यादि आपने सीखा था। अब आप सभी एक एक करके कुछ सवालों के जवाब दीजिए। ओपन ऑफ़िस क्या होता है? ओपन ऑफ़िस एक सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर बहुत से कंपोनेंट्स होते हैं। इन कंपोनेंट्स के नाम जैसे कि राइटर, इम्प्रेस या प्रेजेंटेशन, स्प्रेडशीट इत्यादि। सॉफ्टवेयर क्या होता है? सॉफ्टवेयर एक प्रोग्राम होता है जिसके द्वारा आप कंप्यूटर पर काम कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर को दो भागों में बांटा गया है, पहला सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर यह वह सॉफ्टवेयर होता है जिसके द्वारा एक प्रोग्रामर विंडो को बनाते समय प्रोग्रामिंग करता है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यह वह सॉफ्टवेयर होता है जिन्हें एक यूज़र अपनी ज़रूरत के हिसाब से इंस्टॉल करके उपयोग कर सकते हैं। अगर सिंपल भाषा में समझें तो सॉफ्टवेयर एक ऐसा प्रोग्राम होता है जिसे हम छू नहीं सकते, इसको हम सिर्फ देख सकते हैं और इसका उपयोग कर सकते हैं। टाइटल बार क्या होता है? टाइटल बार फाइल के नाम और आपके कंपोनेंट्स के नाम को दिखाता है। टाइटल बार पेज में सबसे ऊपर दिखाई देता है। कीबोर्ड क्या होता है और इसमें कितने कीज होती हैं? कीबोर्ड हमारे कंप्यूटर के बहुत ही महत्वपूर्ण भाग होता है। इसके द्वारा हम कुछ भी टाइप कर सकते हैं। अगर आपके कंप्यूटर का माउस खराब हो जाता है तो आप कीबोर्ड के द्वारा कंप्यूटर को चला सकते हैं। इसके अंदर 101 से लेकर 105 तक कीज होती हैं। ऐसे अगर आप काउंट करेंगे तो कीबोर्ड में 80 से 90 के बीच में कीज होंगी, पर कुछ की के ऊपर जो सिंबल कीज होती हैं उनको मिलाकर 101 से 105 तक की हो जाती हैं।
नेक्स्ट लाइन में टाइप करने के लिए कौन से की का प्रयोग करते हैं? नेक्स्ट लाइन में जाने के लिए एंटर की का प्रयोग करते हैं। एरो की का प्रयोग क्यों करते हैं और यह कितने प्रकार के होते हैं? एरो की का प्रयोग हम अपने कर्सर को एक लाइन से दूसरे लाइन में लेके जाने के लिए प्रयोग करते हैं। यह चार प्रकार की होती है, अप, डाउन, लेफ्ट और राइट। आप कैपिटल लेटर में टाइप करना चाहते हैं तो किस प्रकार से टाइप करेंगे? कैप्स लॉक के बटन को दबाकर ऑन करके हम टाइप करेंगे और उसके बाद जब हमें स्मॉल लेटर में टाइप करना हो तो फिर से कैप्स लॉक को ऑफ कर देंगे। अगर आपको सिंबल की को टाइप करना हो तो कैसे टाइप करेंगे? जो सिंबल नंबर की या और की के ऊपर जो कुछ सिंबल दिए गए होते हैं उनको टाइप करने के लिए आप शिफ्ट की के साथ में उसे टाइप करेंगे। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें। आइए अब वीडियो को देखकर फाइल को ओपन करना सीखते हैं। सबसे पहले आप अपने पॉइंटर को स्टार्ट बटन पर लेकर जाएं और टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को एक बार दबा दें। एक बॉक्स ओपन होगा। इसमें आपको ऑल प्रोग्राम लिखे हुए ऑप्शन पर लेफ्ट बटन से क्लिक करें। अब यहाँ पर ओपन ऑफ़िस लिखे हुए ऑप्शन को टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन से क्लिक करें और फिर यहाँ पर ओपन ऑफ़िस राइटर पर लेफ्ट बटन से क्लिक करें, जिससे राइटर की फाइल ओपन हो जाएगी। आइए आज की कक्षा शुरू करते हैं। आज की कक्षा में आप टाइप करने का अभ्यास करेंगे, जिससे कि आप सभी को टाइप करने के साथ साथ कीबोर्ड के बटन को याद करने में कोई परेशानी नहीं होगी। आपको टाइप करने के लिए पैराग्राफ दिया जाएगा, जिसको आप सब देखकर टाइप करेंगे। सामने दिखाए जा रहे पैराग्राफ को देखकर आप सब इसे टाइप करें। टाइप करने में अगर कोई समस्या हो तो आप पूछ सकते हैं। अब फिर से सामने दिखाए गए पैराग्राफ को देखकर टाइप करें। अब आप सब अपनी फाइल को क्लोज करें, क्योंकि आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है। अगर फाइल को क्लोज करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें। सभी अपने कर्सर को पेज के दाहिने साइड कोने में क्रॉस के बटन पर लेकर जाएं और वहां अपने माउस या टचपैड के लेफ्ट बटन को दबा दें।
आपकी स्क्रीन पर एक बॉक्स आ जाएगा जिस पर तीन ऑप्शन दिए गए होंगे, सेव, डिस्कार्ड और कैंसिल। क्योंकि हमें इस फाइल को सेव नहीं करना है, इसलिए हमें डिस्कार्ड वाले बटन पर क्लिक करें, जिससे फाइल क्लोज हो जाएगी। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। अगर कंप्यूटर को शट डाउन करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब सीखते हैं कि हम कंप्यूटर को शट डाउन कैसे करते हैं। आप सभी अपने पॉइंटर को स्टार्ट बटन पर लेकर आएँ, अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को एक बार क्लिक करें, एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको शट डाउन लिखे हुए ऑप्शन को ढूंढना है और वहां पे अपने पॉइंटर को लेकर जाना है। इस शट डाउन ऑप्शन पे पॉइंटर रखने के बाद अपने टचपैड या माउस का लेफ्ट बटन क्लिक कर देना है, जिससे कि आपका कंप्यूटर शट डाउन हो जाएगा, यानी कि बंद हो जाएगा।
आज की कक्षा में आप सबने पैराग्राफ टाइप किया और पहले की कक्षा का रिवीजन किया।